अफ्रीका के जंगलों में पाए जाने वाले ये जंगली कुत्ते लुप्त होने की कगार पर है। अफ्रीका में इनको पेंटेड डॉग या हंटिंग डॉग भी कहा जाता है। विकास प्रक्रिया के दौरान इन कुत्तों के अगले पैरों की हड्डियों, मांसपेशियों और जोड़ों में एक खास तरह का बैलेंस होता है, जिसके कारण ये तेज दौड़ते हुए भी अपना बैलेंस बनाए रखते हैं। अफ्रीकी कुत्ते शिकार करने में अपनी ताकत, तेज गति या फिर छिपने की काबिलियत की वजह से कामयाब नहीं होते, बल्कि कोई और वजह उन्हें मारक बनाती है। लुप्त होने का खतरा झेल रहे अफ्रीकी जंगली कुत्तों को पेंटेड डॉग या हंटिंग डॉग भी कहा जाता है। जंगली कुत्ते को हाइना, डिंगो और ऑस्ट्रेलियाई वाइल्ड डॉग जैसे अन्य नामों से भी जाना जाता है। ये ग्रेट डेन पेरिया और अफ्रीका के सभी आवासीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। जंगली कुत्ते का आकार में अंतर होता है, लेकिन इनकी औसत ऊंचाई 60 सेमी से अधिक होती है। इनके बालों का रंग भूरे या खाकी होता है और उनमें सफेद, काले या भूरे तिल होते हैं। जंगली कुत्ते एक अनिवार्य वार्षिक विश्राम अवधि रखते हैं, जब वे बहुत कम खाते हैं और अपने संगठन को बचाते हैं। जंगली कुत्तों को एक सामाजिक संगठन में जीवित रहना पसंद होता है, जो एक पूरी टीम के साथ काम करता है और खेलता है। जंगली कुत्ते अपने शिकार को आकार, संख्या और दौड़ने की क्षमता जैसे फैक्टर्स के आधार पर अपनी टीम का चयन करते हैं। जंगली कुत्ते को हाइना नाम से भी जाना जाता है। ये ग्रेटर डैन से भी बड़े होते हैं और सबसे बड़े जंगली कुत्ते के रूप में अफ्रीकी जंगली कुत्ते के नाम से जाने जाते हैं। ये समूह द्वारा रहते हैं और सामूहिक रूप से शिकार करते हैं। जंगली कुत्तों के जन्म के समय उनके अंदर नष्ट हो जाने वाले मस्तिष्क के द्वारा खतरनाक बैक्टीरिया जाने का खतरा होता है। जंगली कुत्ते रात में अधिक सक्रिय होते हैं। ये अवश्य ही शिकार करते हैं, लेकिन अक्सर अपने शिकार से ज्यादा ताकतवर शिकारियों की दिशा में उनके अस्तित्व का दावा करते हैं। जंगली कुत्तों को सबसे अधिक अफ्रीका में देखा जाता है। जंगली कुत्तों को भारत, सभी दक्षिण एशियाई देशों, रूस और अफ्रीका में पाया जाता है। जंगली कुत्तों की दुनिया में कुल मिलाकर सैंतीस प्रजातियां हैं।